अगर आप भी आज तक इस बात के डाउट में हैं कि एक वीडियो क्या ही कर सकता है, तो आज की तारीख में आपको सोशल मीडिया पर हमारे देश के cji dy chandrachud के साथ में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने जो पूजा अर्चना करी है उन्हीं के निवास पर, उस वीडियो के ऊपर आए हमारे देश के लेफ्ट इकोसिस्टम के रिएक्शन को देखना चाहिए। मतलब लिटरली आज की तारीख में अगर आप उनके रिएक्शंस को देखेंगे तो आपको ऐसा ही फील होगा कि नरेंद्र मोदी जी जो हैं वो आज की तारीख में देश में बरनौल के डिस्ट्रीब्यूटर बन चुके हैं, क्योंकि बरनौल की मांग बढ़ी इतनी चुकी है और बरनौल की मांग को बढ़ाने के पीछे जो व्यक्ति विशेष है वो और कोई नहीं नरेंद्र मोदी जी हैं। इस वीडियो में आज के आज हम बात करने वाले हैं जो ये पूरा एक वीडियो सामने आया है cji chandrachud जी के घर का, जहां पर एक गणेश पूजन हुई है और उसमें प्रधानमंत्री मोदी जी सम्मिलित हुए हैं जाकर, और उसके ऊपर क्या कुछ आपत्तियां लोग दर्ज कर रहे हैं, जैसे कपिल सिब्बल हो गए, प्रशांत भूषण हो गए, काफ़ी प्रोमिनेंट नाम है इसमें जो कि इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा परेशान है कि भाई ये चीज़ नहीं होनी चाहिए थी। वहीं पर जो राइट विंग के लोग हैं, जो भाजपा को पसंद करने वाले लोग हैं, मोदी जी को पसंद करने वाले लोग हैं, वो लोग क्या बोल रहे हैं कि भाई लेफ्ट इकोसिस्टम की क्या दिक्कत है, इन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। एंड फाइनली हम ये भी देखेंगे कि भाई सोशल मीडिया के ऊपर आखिर किसके छाती के ऊपर सांप लौट रहा है और क्यों लोगों को आखिर इतनी दिक्कत समस्या हो रही है। देखिए, सबसे पहले तो आप इसी बात को समझिए कि ऐसा नहीं है कि हमारे देश के प्रधानमंत्री किसी गलत इंसान से मिले या जो जस्टिस cji chandrachud है वो किसी गलत इंसान से मिले हैं। हाँ, जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव इसको लेकर थोड़ा सा मसला ज़रूर हुआ है, उसको लेकर अभी हम बात करेंगे। बट अगर आप इस तस्वीर को देखेंगे जो कि हमारे देश के प्रधानमंत्री रह चुके डॉक्टर मनमोहन सिंह की है, तो जिस इसमें वो यासीन मलिक के साथ में दिखाई दे रहे हैं। अब यासीन मलिक कौन थे? तो यासीन मलिक है अभी, थे नहीं, था नहीं, थे नहीं, हाँ यासीन मलिक है अभी। यासीन मलिक फिलहाल जेल में बंद है, उसको उम्र कैद की सजा हुई है। एक समय पर यह कश्मीर का सेपरेटिस्ट लीडर माना जाता था, जिसके साथ मीटिंग की ये तस्वीर काफी ज्यादा वायरल हुई है। अब आप सोचेंगे कि भाई ये सेपरेटिस्ट क्या होते हैं, तो मैं आपको बता दूं, हिंदी में इसको अलगाववादी नेता कहा जाता है। कहने को इन अलगाववादी नेताओं का मकसद ये होता था कि भाई हम कैसे भी करके कश्मीर को आज़ाद कराएं। इनका मकसद था कश्मीर को आज़ाद कराना, फिर चाहे वो हिंदुस्तान हो चाहे वो पाकिस्तान हो। बट एविडेंटली सब लोग ये जानते थे कि by the end of the day इन लोगों का मोटिव सिर्फ और सिर्फ भारत से कश्मीर को अलग करना था और कुछ भी नहीं। पाकिस्तान से तो इनको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती ही थी, मतलब लिटरली इनको प्रेस किया जाता था। और हमारे देश के तरफ से तब ये स्टेटमेंट्स भी आते थे कि भाई भारत जो है अपने ट्रूप्स को कश्मीर से कम कर लेगा अगर पाकिस्तान की तरफ से जो सेपरेटिस्ट लीडर्स हैं वो कश्मीर में जो पूरी हरकतें होती है ना उनको ज़रा कम कर दें। तो मतलब लिटरली इस तरह की डिमांड अपने आप को काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर दिखाने वाली होती है। खैर, ये तो एक मुलाकात की मैं आपको बात बता रहा हूं जो कि एक ऐसे इंसान के साथ हुई थी जिसके के ऊपर हमारे एयरफोर्स के जो जवान हैं उनको मारने का आरोप सिद्ध हुआ है। इसके अलावा ऐसा नहीं है कि हमारे देश के प्रधानमंत्री पहले कभी किसी सीजेआई से मिले नहीं। इवन अगर हम मनमोहन सिंह जी की बात करें तो केजी बालकृष्णन, अगर मैं गलत नहीं हूं तो, एक इफ्तार पार्टी ऑर्गेनाइज करी गई थी पीएम हाउस में। उसी पार्टी के दौरान जो हमारे देश के प्रधानमंत्री थे मनमोहन सिंह जी, उनकी मुलाकात इनसे हुई थी। और सिर्फ इनकी ही नहीं, बाकी कई सारे लीडर्स की भी तस्वीरें निकलकर सामने आती जिनकी की वहां पर मुलाकात हुई थी।
तो सिर्फ एक इस एक इंसिडेंट को आखिर इतना ज़्यादा मतलब ओवर एग्जैजरेट कर देना, इतना ज़्यादा ओवर द टॉप लेकर जाना और उसकी बुराई करने लगना, ये लिटरली समझ में नहीं आता है। और उसी चीज़ को समझने की हम अभी कोशिश करने वाले हैं बाय द वे. तो अब ये जो पूरा पूरा मैटर है, ये मैटर इसीलिए आउट ऑफ हैंड हो रहा है क्योंकि यहाँ पर दो चीज़ें बताई जा रही हैं। पहली चीज़ जो बोली जा रही है वो ये कि जब आप एक सीजेआई की पद पर बैठे हुए हो, एक भाई बहुत बड़ा पद होता है हमारे देश का, बल्कि सबसे बड़ा ही पद होता है, उस पद पर रहते हुए आप किसी भी इस तरह के कोड ऑफ कंडक्ट का उल्लंघन नहीं कर सकते। मतलब कि आप किसी पॉलिटिकल पार्टी के लीडर के साथ में अपने प्राइवेट स्पेस में भी कुछ नहीं कर सकते, ये ऐसी चीज़ बोली जाती है। दूसरी बात, अगर आप कुछ कर भी रहे हैं तो उसका पब्लिक के सामने इस तरीके से आप व्याख्यान नहीं कर सकते, आप बोल नहीं सकते कि नहीं भैया देखो यहां पर हम ऐसा ऐसा कर रहे हैं, क्योंकि ऐसा करने से पब्लिक में गलत मैसेज जाता है और पब्लिक सोचती है कि नहीं भैया ये तो देखिए गलत हो गया। और इसी बात का हवाला देते हुए जो ये पूरी लेफ्ट इकोसिस्टम है ये बोल रहा है कि देखिए अभी महाराष्ट्र में जो सरकार गिरी है उद्धव ठाकरे की और एकनाथ शिंदे जो बैठे हुए हैं, इसको लेकर पूरा केस चल रहा है। एंड उन लोगों का कहना है कि हमें तारीख पे तारीख दी जा रही है और समझ में नहीं आता है कि भाई ऐसा क्यों चल रहा है। और ऐसे में अगर हमारे देश का सीजेआई प्रधानमंत्री से जाके मिलता है जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट में बैठे हुए हैं, एंड सबसे बड़ी बात कहीं ना कहीं उनको एक आधार बताया जाता है महाराष्ट्र में हुई पूरी गड़बड़ी को लेकर, तो हम लोग कैसे निष्पक्ष न्याय की मांग कर सकते हैं? जाहिर सी बात है इनको लेकर पूरा का पूरा एक इस समय डिसेंट बताया जा रहा है कि भाई ये जो आपने पूरा मसला किया है इसको लेकर। बट समझना आपको यहाँ पर यह पड़ेगा कि आखिर में हमारे जो सीजेआई हैं पर्सनल स्पेस में तो वो भी एक इंसान ही है, एक आम इंसान आपके और मेरे जैसे, और पर्सनल स्पेस में तो फिर वो क्या चाहे कुछ भी कर सकते हैं। जैसे अब हम एक डॉक्टर की अगर हम बात करें तो एक डॉक्टर अगर आपका इलाज कर रहा है, आपको दवाएं दे रहा है, तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो अपने पर्सनल स्पेस में बैठकर आ, सिगरेट नहीं पी सकता या शराब नहीं पी सकता। हालांकि इन दोनों को ही करना हानिकारक होता है स्वास्थ्य के लिए, बट स्टिल आखिर में है तो वो भी एक इंसान ही ना, चाहे तो कर सकता है भाई, सिंपल सा लॉजिक है। बट इन चीज़ों को समझना काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात भरा हो जाता है। तो ऐसे में जो राइट विंग के लीडर्स हैं, जो राइट विंग के लोग हैं, राइट विंग को सपोर्ट करने वाले हैं, उनका कहना है कि दरअसल ये पूरी जो दिक्कत समस्या है ये इस बात से नहीं है कि वहां पर प्रधानमंत्री और सीजेआई जाकर मिले हैं, बल्कि समस्या सिर्फ और सिर्फ इस बात से है कि इन दोनों ने वहां मिलकर पूजा कैसे कर दी। मतलब कई लोगों ने, मैं अभी आपको दिखाऊंगा ट्वीट्स वगैरह, इन्होंने तो मतलब हिंदुत्व को ब्राह्मणिज्म और इस तरह की चीज़ों के पूरा कंपेयर करके बोल रहे हैं कि भाई ये तो सिर्फ हिंदुत्व का ढोंगपन है, उसको बढ़ावा देना है, और इस तरह की मतलब लिटरली मतलब आप कौन सी बात को कहाँ लेकर जा रहे हो। अब देखिए इस बात को लेकर लोग इसीलिए भी इतने ज़्यादा अचरज में जा रहे हैं कि भाई जब इफ्तार पार्टियां हुआ करती थी तो, तो मतलब कोई कुछ बोला नहीं करता था। सोशल मीडिया पर ही चलते हैं, वहां पर लोगों के रिएक्शंस देखेंगे जिससे कि समझ में आ पाए कि भाई किस कदर ये चीज़ें बिगड़ रही हैं। अब देखिए जैसे कि ये एक पहला ट्वीट है, ये राजू साहब ने किया है। राजू साहब लिखते हैं the nine eleven movement of Indian democracy. मतलब किस चीज़ से ये कंपेयर कर रहे हैं, नाइन इलेवन अमेरिका में जो हमला हुआ था उससे ये इस मीटिंग को कंपेयर कर रहे हैं। लिटरली मतलब सीरियसली समझ से परे बात है ये पूरी। इन्होंने लिखा है आगे, the executive and judiciary pillars have collapsed. Executive मतलब कि प्रधानमंत्री मोदी जी और जुडिशरी मतलब कि डी वाई चंद्रचूड़ जी। अच्छा, और इनका भी कार्यकाल शायद दो ही महीने का बचा हुआ है। एक और ट्वीट में इन्होंने लिखा है कि हिंदुत्व मीन्स ब्राह्मणिज्म। फिर वही बात आ गई दादा, धर्म की बात यहाँ पर बीजेपी वाले, मैं नहीं कर रहा हूँ, आप ही लोग ट्वीट करके धर्म कर्म की बात करते हो और फिर बोलते हो कर्म की तो नहीं, सॉरी सिर्फ धर्म की बात करते हो, कर्म की बात कर रहे हो तो खैर कोई प्रॉब्लम ही नहीं थी। इंदिरा जयसिंह ने यहाँ पर ट्वीट किया है कि chief justice of India has compromised the separation of power, judiciary, lost all confidence in the India in the independence of the uh, CJI. The SCBA must condemn the publicly uh, publicly display compromise of independence of CJI from the executive. शब्द बहुत बड़े हैं, मतलब वही है जो मैंने आपको बताया कि भैया जांच होनी चाहिए कि इन दोनों ने आखिर एक दूसरे से मुलाकात कैसे कर ली। पब्लिक का जो कॉन्फिडेंस है वो न्यायाधीश में वो कम हो जाएगा इससे। प्रियंका चतुर्वेदी, भाई इनको तो समझना ही पड़ेगा। ये लिखती हैं, okay, after the festivities are over, hopefully CJI will deem fit and be slightly freer to conclude the hearing of uh, on Maharashtra and the blatant disregard of Article 10 of the Constitution in Maharashtra. Uh, oh wait, elections around the corner anyway, it can be adjourned for the another day. मतलब कि इनका कहना है कि भाई जब त्योहार आपके खत्म हो जाएंगे तब हो सकता है कि आप महाराष्ट्र में जो पूरी चीज़ चल रही है उसको लेकर आप सही तरीके से फैसला दे पाओ। मैं, मैं लिटरली बोल रहा हूँ ना, मुझे ये चीज़ समझ में ही नहीं आ रही कि ये लोग चाह क्या रहे हैं। सौरभ दास ने यहाँ पर और लिखा है कि tonight the nation watches the as distributing disturbing sorry disturbing visuals come from the residence of Chief Justice of India. For those who hold the sanctity of the judiciary close to their hearts, this sends an ominous signal, a dangerous erosion of the distance that must exist between the judiciary. इतनी दिक्कत, इतनी समस्या। और अच्छा, इनने सिर्फ इतना सा मैसेज नहीं लिखा, इन्होंने तो बहुत बड़ा लिखा है, पूरा पढ़ने की तो मेरी मतलब मेरी मेरी नॉलेज ही नहीं है इतनी कि मैं पूरा पढ़ पाऊँ, सिंपल सी बात। विनोद कापरी लिखते हैं कि एक ही संस्था का थोड़ा बहुत पतन बचा था, चलो ये भी सही। मतलब फिल्म मेकर्स को इसमें कूदने की क्या ज़रूरत है यार। संजय घोष लिखते हैं कि जजेस स्टार्ट सेंडिंग बुकेज और congratulatory letters to the political leaders on his political victory, you लोग हिम एंड <laughs> भाई नहीं पढ़ते बन रहा तो नहीं पढ़ते बन रहा यार। On assumptions of high high office in adultery adulatory terms, the people's confidence in the judiciary will be shaken. On Bhagwati J's fan mail to Indira Gandhi. अच्छा, ये उस समय पर हुआ था, तो घोष साहब जो है यहाँ पर रेफरेंस दे रहे हैं कि देखिए यहाँ पर कितना गलत हो रहा है। पुण्य प्रसून वाजपेयी लिखते हैं, किस्मत की किताब तो खूब लिखी थी मेरे रब ने, बस वही पन्ना गुम था जिसमें तेरा जिक्र था। लो जी, अब वो पन्ना भी मिल गया। टीम साथ ने लिखा, the last man standing has fallen to end of Indian judiciary. मतलब कि अब इनको कोई केस वेस जैसे करना होगा तो ये शायद अमेरिका की कोर्ट में जाएंगे या नहीं, बांग्लादेश की या श्रीलंका की या पाकिस्तान की या अफगानिस्तान की कोर्ट में भी जा सकते हैं, अमेरिका भी क्यों जाना।
और क्या, क्योंकि इनके लिए तो इंडियन जुडिशरी जो है वो खत्म हो चुकी है। संजय राउत साहब ये लिखते हैं कि संविधान के घर को आग लगी थरके चिराग से, ईवीएम को क्लीन चिट, मतलब ईवीएम को क्लीन चिट, लिटरली ईवीएम को क्लीन चिट, उसी ईवीएम से जिससे कि इंडी अलायंस ने देश में एक तरीके से दूसरा सबसे बड़ा गठबंधन बनाया है और भाजपा को बहुमत में आने से रोका है, उसी ईवीएम से वो रिजल्ट निकला था। एंड ये अब ईवीएम के ऊपर ही डाउट कर रहे हैं। मतलब मुझको, मुझको समझ में नहीं आता इन लोगों का क्या साइकी चलता है। पश्चिम बंगाल केस में सुओमोटो, महाराष्ट्र के कांड पर कोई जिक्र नहीं, दिल्ली मुख्यमंत्री केजरीवाल के बेल पर तारीख पर तारीख, ये सब क्यों हो रहा है? क्रोनोलॉजी समझ लीजिए, भारत माता की जय। मतलब इल्जाम पूरा सीजेआई के ऊपर डाल दिया। प्रशांत टंडन लिखते हैं, अंदर का जहर चूम लिया धूल के धुल के आ गए, चूस लिया चूम लिया चूम लिया धुल के आ गए, कितने शरीफ लोग थे सब खुल के आ गए। मतलब सामने आ रहा है इंसान तो भी आपको समस्या है, मतलब लिटरली अगर मैं इन लोगों की बात से एग्री ही कर जाऊं तो। प्रशांत भूषण जी ने भी वही सब बात लिखी है जो मैंने आपको बताई थी कि भाई आपको प्राइवेटली इस तरह से नहीं मिलना चाहिए, एक बैड सिग्नल जाता है और ये जुडिशरी के लिए एक काला दिन है एंड दिस एंड that, उसी तरह की कुछ बातें इन्होंने भी अपनी इस पूरी बात में कही है। बिट्टू शर्मा लिखते हैं कि भाई भगवान की भक्ति कीजिए, पर क्या कभी सुना है कि कोई प्रधानमंत्री देश के मुख्य न्यायाधीश के घर धार्मिक आयोजन में गया हो? कल को चीफ जस्टिस के फैसले पर इनकी छाप पड़ने का आरोप लग सकता है ना? अरे आप ही लगाएंगे महोदय, और सबसे आगे खड़े होकर लगाएंगे मुझे तो लगता है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस dy chandrachud के घर जाकर गणपति पूजा और आरती में शामिल हो गए हैं। ये घटना न्यायपालिका की स्वतंत्रता के ऊपर सवाल उठाता है। मतलब मैं आपको वही बता रहा हूं ना कि आपको इन सब की बातें सुनकर लिटरली समझ में ही नहीं आएगा कि चाह क्या रहे हैं, बोलना क्या चाह रहे हैं, मतलब क्या है। लेकिन परेशान इतने हो रहे हैं जैसे कि शायद इन्हीं का अगला फैसला आने वाला था और अब वो आ नहीं पाएगा। देखिए मेरी, मेरी इन लोगों से बस यही दरख्वास्त है कि आप एक इंसान को इंसान के स्तर पर रखें, आप उसको समझें कि भाई वो अपने प्राइवेट स्पेस में क्या कर रहा है और क्या नहीं कर रहा है, ये बात अलग है। जैसे हम कई सारे राजनेताओं को देखते हैं, इवन जब मध्य प्रदेश में चुनाव होने तो मुझे अच्छे से याद है तो माननीय कमलनाथ जी और उस समय के हमारे तत्कालीन मुख्यमंत्री रहे शिवराज सिंह चौहान जी कई बार ऐसे एक दूसरे से गले मिलते हुए, बातचीत करते हुए, हंसी ठहाके लगाते हुए दिखाई देते थे। इवन दिग्विजय सिंह जी और शिवराज सिंह चौहान की भी अगर हम बात कर लें, अगर हम अशोक गहलोत जी और मोदी जी की बात कर लें तो भी कोई अचरज वाली बात नहीं है। इवन जस्टिस dy chandrachud के साथ में खुद ममता बनर्जी भी दिखाई दे चुकी हैं। तो ऐसा तो है नहीं कि लोग एक दूसरे से मिलते नहीं हैं अपने प्राइवेट स्पेस में। भाई जब काम का वक्त है तब काम करो, बाकी समय में तो आप लोगों से मिलना जुलना कर ही सकते हो। बट बात वही है ना कि भाई अगर ये लोग बोलेंगे नहीं तो फिर मुद्दे तो वैसे भी इनके पास कमी है ना। वही कास्ट सेंसस करा लो, धर्म ये है, जात ये है, ऐसे बांटो वैसे बांटो, बस यही सब बातें कर सकते हैं। तो उसी चीज़ को कहीं ना कहीं टैकल करने का मुझे ऐसा लगता है कि इससे अच्छा तरीका और क्या हो सकता है कि आप इन चीज़ों को थोड़ा देखभाल के चलो। क्या कहना चाहेंगे आप लोग कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।